नमस्कार दोस्तों, Dainik Education TV में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज सेंट्रल Government Employees का एक बड़ी गुड न्यूज़ है, क्योंकि पहले भी हमने Dainik Education TV में सेंट्रल Government Employees का जो DA है और DA arrears है, इसको लेके हमने डिस्कस किए थे, लेकिन आज खुल के थोड़ा डिस्कस करना चाहते हैं। तो आइए दोस्तों, अगर आप मेरा चैनल में नए हो तो प्लीज जाके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन को एनेबल करके रखिए। और दोस्तों, Dainik Education TV मेरा एक नया चैनल है, तो प्लीज आप लोग मेरा Dainik Education TV को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आइए आज का जो टॉपिक है वो हम शुरू करते हैं। दोस्तों, सेवेंथ पे कमीशन में सबसे इंपॉर्टेंट सा न्यूज है दोस्तों, क्योंकि लगभग लगभग 1 करोड़ सेंट्रल Government Employees को DA मिलने वाले हैं और विथ एरियाज बहुत सून, मतलब DA का तो इंक्रीज हुआ, लेकिन DA arrears central government ने बता दिए थे नहीं मिलेगा, लेकिन अभी DA arrears भी बहुत जल्दी आपका अकाउंट में क्रेडिट होने वाले हैं। दोस्तों, इधर में मेन जो टॉपिक है वो है सेवेंथ पे कमीशन के हवाले से। तो सेवेंथ पे कमीशन बता रहे हैं, after receiving a hike in their dearness allowance, the central government employees are now waiting to get their arrears which is pending for at least 18 months. Last July, the central government employees have received their 28% allowance. However, when the, when the center announced their dearness allowances arrears, it was said that they would only receive enhanced dearness allowance, but the arrears were denied. दोस्तों, जो सेवेंथ पे कमीशन का न्यूज है, इस सेवेंथ पे कमीशन में जो सेंट्रल Government Employees है उन लोगों को तो 28% का DA मिल चुका है, लेकिन अब जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो लोग सोच रहे हैं हम लोग 18 मंथ्स का जो एरियर है वो हम तोहफे के रूप में सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय को दिवाली में दे देंगे। लेकिन दोस्तों, दिवाली में तो क्रेडिट नहीं हुए, लेकिन आशा कर रहे हैं नवंबर दिसंबर के अंदर ही अंदर ही उसका जो 18 मंथ्स का जो DA एरिया स्पेंडिंग है वो उन लोगों को मिल जाएगा। तो दोस्तों, इसमें और एक चीज है दोस्तों, जो एज पर रिपोर्ट, मतलब जो जी न्यूज है दोस्तों, वो लोग रिपोर्ट दे रहे हैं दोस्तों जो 18 मंथ्स का एरियर है, जो हमारे prime minister Shri Narendra Modi ji who will now make a decision, मतलब दोस्तों हमारे जो प्राइम मिनिस्टर है श्रीमान नरेंद्र मोदी जी एक डिसीजन लिया है, हम लोग अपना एम्प्लॉइज को 18 मंथ्स का डीए देंगे, जो एक लमसम अमाउंट करीब करीब 1 करोड़ एम्प्लॉइज को और पेंशनर का अकाउंट में चला जाएगा। तो दोस्तों ये हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी का एक बहुत अच्छा स्टेप है और इसके लिए मैं प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी को धन्यवाद जनाना चाहती हूँ। एक अच्छा न्यूज़ है दोस्तों, इसी के साथ साथ आपको बहुत ही फायदा होगा 18 मंथ्स एरियर का डीए, डीए मिलने पर, आप, अ, मतलब पेंशनर, उसके साथ साथ फैमिली पेंशनर और सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय, 1 करोड़ एम्प्लॉयज को अच्छा फैसिलिटी मिलने वाला है दोस्तों। अगर इसके बारे में और भी क्यों कुछ न्यूज़ मेरा चैनल में आते तो मैं मेरा चैनल में अपलोड कर दूंगी। उसके साथ साथ आपका जो, जो कमेंट्स है प्लीज़ आप लोग कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कीजिए। तो इसी के साथ साथ वीडियो इधर ही समाप्त करते हैं, नेक्स्ट वीडियो लेके बहुत जल्दी आने वाले हैं। Thank you, thank you, thank you.